दोस्तों हार्दिक पांडिया और उनकी पतनी नतासा इस्टोकोविन के बीच में अन्बन और तलाक की खबरे जाद चल रही हैं हलाकि दोनों की तरफ से कोई वयान सामने नहीं आया है हार्दिक पांडिया भी इस समय भार से बाहर ही हैं उनको टी 20 वर्ल्ड कप खेलने के लिए अमेरिका जाना है नतासा को दो दिन पहले ही किसी कैफे में देखा गया था के सामने आया था नतासा को जब तलाक के लेकर सबाल किये गए तो उन्होंने कोई भी सबाब नहीं दिया वहाँ अपने दोस्त के साथ आई थी उन्होंने हार्दिक के बारे में कोई भी बात नहीं की इस बीच पांडिया और नतासा को लेकर एक बड़ी ख़बर सामने आ रही है दोनों के रिस्तों को एहम और बड़ा खुलासा सामने आया है किसी ने सोचा भी नहीं था कि पांडिया और नतासा का रिस्ता अब इतनी दूर निकल जाएगा और दोनों के बीच में कावी मुटाब हो गया है टाइम नाव के अनुसार रिपोर्ट में बताया है कि हार्दिक और नतासा के बीच में करीब एक मित्र मिले थे लेके इसाब से दोनों के बीच में कावी समय से चीचे खराब चल रही है कि पीच में कुछ भी अच्छा नहीं चला है उन दोनों में साथ में नहीं रह रहे हैं और दिक्कत हो रही है साथ में रहने में आंगे बताया की नतासा और हारदिक एक तूसरे से दूर चले गए हैं यह बताया की नतासा अब हारदिक से दूर रहने लगी और वापस कब आई यह भी नहीं बता सकते कुर्तलप की नतासा को IPL के में चुके दोरान भी नहीं देखा गया हलाकि तब किसी का ध्यानी इस तरफ नहीं गया इसके बाद नतासा के इस्टाग्राम से पांडिया सर नैम हटने के बाद लोगों ने पकड़ लिया गया और इस खबर को चारो तरफ फैला दी गया नतासा और हार्दिक ने पिछले साली पूरी तरह से रिती रवास साधी की थी लेकिन अब दोनों के बीच में चीज़े घराब हो गई है और साल दोजार बीच में इन दोनों ने पहली बार साधी की थी और उस समय कोरोनकाल चल रहा था किसी को कुछ पता नहीं था और अब यह इनका एक बेटा भी है और दोस्तों सोसल मीडिया पे ये भी खबर आ रही है कि हार्दिक पांड्या की जीवनकाल की पूरी कमाई का 70% अतासा मांग रही है आकर यह खबर कितनी सही है और कितनी गलत है हमें इसकी कोई जानकारी नहीं है यह आप को जानकारी देखने को मिली है यह इंटरनेट से ली गई है और अगर इसमें आप कोई कमी नजर आ दिये तो हमें कमेंट सेक्सिन में ज़रूबत आना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए जैसी आराओ